Hello everyone, ZN classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे विलियमसन अभिक्रिया, जिसको विलियमसन संश्लेषण भी कहते हैं। तो आइए देखते हैं विलियमसन अभिक्रिया। किसी धातु एल्कोक्साइड को किसी एल्किल हैलाइड के साथ गर्म करके ईथर प्राप्त करना विलियमसन संश्लेषण कहलाता है। मीन्स हम कोई भी धातु का एल्कोक्साइड ले सकते हैं, जैसे सोडियम का हो, उसकी अभिक्रिया एल्किल हैलाइड के साथ में कराएंगे, तब गर्म करके ईथर प्राप्त करना विलियमसन संश्लेषण कहलाता है। आइए इसके उदाहरण के द्वारा इस अभिक्रिया को समझते हैं कि किस प्रकार से विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया हुई होगी। तो देखते हैं, सबसे पहले हमने धातु एल्कोक्साइड में सोडियम मिथॉक्साइड को ले लिया, जिसका formula C two H five O N A है। ये हो गया सोडियम एथॉक्साइड, एथॉक्साइड। इसकी अभिक्रिया एक एल्किल हैलाइड जो कि हमने लिया यहाँ पर C two H five I, जिसका नाम है एथिल आयोडाइड, एथिल आयोडाइड के साथ में कराते हैं। मीन्स सोडियम इथॉक्साइड और एथिल आयोडाइड को जब हम गर्म कराते हैं साथ में, तब डाई एथिल ईथर प्राप्त होता है, C two H five O C two H five. इसका नाम हो गया डाई एथिल ईथर। इसके साथ में एक प्रोडक्ट और बनेगा जो होगा एन ए आई, सोडियम आयोडाइड। तो आइए देखते हैं ये रिएक्शन किस प्रकार से हुई होगी। देखिए, सबसे पहले हमने सोडियम इथॉक्साइड को ओपन करके लिखा कुछ इस तरीके से। इसकी रिएक्शन जब हमने C two H five I के साथ में कराई होगी तब क्या हुआ होगा, यहाँ पर O और Na के बीच का बॉन्ड ब्रेक हो गया होगा, टूट गया होगा, जिसकी वजह से Na के ऊपर पॉजिटिव और O के ऊपर निगेटिव आया होगा। यहाँ पर सी टू एच फाइव और I के बीच का जो बॉन्ड रहा होगा वो ब्रेक डाउन हो गया और I के ऊपर माइनस और सी टू एच फाइव के ऊपर प्लस आया होगा। फिर क्या हुआ होगा, C two H five O negative C two H five positive के साथ ये यहाँ पर जुड़ गया होगा, जिसकी वजह से C two H five O C two H five प्राप्त हुआ। दूसरा प्रोडक्ट Na प्लस और आई माइनस जुड़कर एन ए आई बना लिया होगा। अब देखिए इसका नाम लिख लेते हैं, C two H five, C two H five दो बार है, इसीलिए इसको बोला डाई। सी टू एच फाइव को बोलते हैं एथिल, तो डाई एथिल, और दो एल्किल के बीच में जब एक ओ लगा हुआ होता है तब इसको बोलते हैं ईथर। तो ये हो गया डाई एथिल ईथर। दूसरा सोडियम और आई, सोडियम के साथ आई जुड़ा हुआ है तो इसका नाम हो गया सोडियम आयोडाइड। ये पूरी विधि है विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया की। इसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहले सोडियम एथॉक्साइड ले लेते हैं, या फिर हम कोई भी, अ, धातु एल्कोक्साइड ले सकते हैं, मेटल एल्कोक्साइड ले सकते हैं, जिसकी अभिक्रिया हम एल्किल हैलाइड के साथ कराते हैं। आप हैलाइड में यहाँ पर आई की जगह पे सी एल या एफ कुछ भी ले सकते हैं। तब क्या होगा, ये वाला जो होगा एल्किल हैलाइड जो होगा, एक्स जो होगा हमारा, वो माइनस में टूट जाएगा और एल्किल जो होगा वो प्लस में टूट जाएगा। और यहाँ से ओ और Na के बीच में या ओ और मेटल के बीच में जो भी धातु हम लेंगे, धातु प्लस में और ओ माइनस में टूट जाएगा। मेटल जो होगा हमारा, जो मेटल होगा वो हैलाइड के साथ में मेटल हैलाइड के रूप में निकल जाएगा। और जो सी टू एच फाइव यानी एल्किल, एल्किल ऑक्साइड जो था, जो एल्किल ऑक्साइड होगा वो एल्किल के साथ में अटैच होकर ईथर का फॉर्मेशन कर लेगा। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.